देश की सबसे बड़ी जाच एजेंसी सीबी आई में दो टॉप अफसरों के बीच चल रही रस्सा कशी के बीच सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए सीबी आई डिरेक्टर आलोक वर्मा और स्पेशल डिरेक्टर राकेश अस्थाना को छुट्टी पर भेज दिया सरकार नहीं चाहती कि इन दोनों अफसरों के चलते सीबी आई की साख को और नुकसान पहुँचे लेकिन क्या सरकार के पास सीबी आई डिरेक्टर को उनके पत से हटाने का अधिकार है दरसल CBI डिरेक्टर को उनके पत से हटाने की प्रक्रिया इतनी आसान नहीं है क्योंकि सुप्रिम कोट के फैसले के मुताबिक CBI डिरेक्टर का कारेकाल कम से कम दो साल के लिए फिक्स होता है 1997 में सुप्रिम कोट ने विनीत नरायन बनाम अन्य के केस में विवस्था दी थी कि CBI डिरेक्टर का कारेकाल कम से कम दो साल का होगा ताकि वो पूरी स्वतंतरता के साथ काम कर सकें कोट ने ये भी कहा था कि डिरेक्टर का ट्रांसफर सिर्फ आसामाने परिस्थितियों में ही किया जा सकेगा और वो भी सिलेक्शन कमिटी की मनजूरी के बाद यही वज़े है कि CBC यानि Central Vigilance Commission की सिफारिश पर लिए गए केंदर सरकार के फैसले के खलाफ आलोक वर्मा ने सुप्रिम कोट का दर्वाजा खट-खटाया है जह मामले की सुनवाई शुक्रवार को होगी NBT Online की रिपोर